नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। पप्पू यादव का गुस्सा एक बार फिर से देखने को मिल रहा है। आपको बता दें कि जिस तरह से पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ रहे हैं, उसको लेकर पप्पू यादव का एक अलग ही तेवर देखने को मिला। बता दें कि अपने आक्रामक तेवर को लेकर हमेशा से ही पप्पू यादव चर्चा में बने रहते हैं, लेकिन इस बार जो ट्वीट उनकी तरफ से किया गया वो बेहद ही अजीबोगरीब था। बता दें कि अपने ट्वीट में पप्पू यादव ने बताया कि अगर महंगाई कम नहीं होती है तो मुझे पप्पू यादव नहीं बल्कि गप्पू कहना। आखिर ऐसा क्यों कहा है पप्पू यादव ने, हम आपको बताते हैं। बता दें कि अपने एक ट्वीट में पप्पू यादव ने बताया कि किस तरह से दिनों दिन महंगाई जो है बढ़ती जा रही है, ऐसे में सरकार को इस पर एक्शन लेना चाहिए और जल्द से जल्द महंगाई को कम करना चाहिए। बता दें कि अप-, बता दें कि पप्पू यादव ने अपने उस ट्वीट में लिखा है कि देश की जनता pm modi और योगी के ढोंगी सीएम को सियासी तौर पर ऐसे ही लटकाने का निश्चय करे तो एक दिन महंगाई कंट्रोल हो जाएगी। डीजल पेट्रोल पचास रुपए लीटर ना हो जाए तो मेरा नाम बदल देना, पप्पू के बजाय गप्पू कहना। तो ये ट्वीट करने के बाद पप्पू यादव एक बार फिर से सुर्खियों में आ गए हैं। बता दें कि देश में लगातार महंगाई बढ़ रही है और यही वजह है कि पप्पू यादव का ये आक्रामक तेवर देखने को मिला है। इतना ही नहीं, जिस तरह से दिनों दिन पेट्रोल डीजल के दाम में बढ़ोतरी हो रही है, उसको लेकर पप्पू यादव ने एक तस्वीर भी साझा की है। ये तस्वीर ऐसी है कि हम आपको स्क्रीन पर नहीं दिखा सकते। बता दें कि उस ट्वीट का हवाला देते हुए ही पप्पू यादव ने बताया है कि केंद्र सरकार को और यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ को ऐसे ही लटकाना होगा, तभी ये जो पेट्रोल डीजल के दाम है और ये जो महंगाई है वो कम हो सकती है। इसके साथ ही पप्पू यादव ने ये भी कहा कि ऐसा करने के बाद अगर पेट्रोल डीजल के दाम पचास रुपए नहीं हो जाएंगे तो मुझे पप्पू यादव नहीं बल्कि गप्पू यादव कहना। जिसके बाद पप्पू यादव एक बार फिर से सुर्खियों में आ गए हैं। बता दें कि देश में जिस तरह से महंगाई बढ़ रही है उसको लेकर विपक्ष की तरफ से लगातार केंद्र सरकार पर हमले किए जा रहे हैं, लेकिन इस सबके बीच पप्पू यादव का एक अजीबोगरीब ट्वीट देखने को मिला जिसमें उन्होंने बताया कि किस तरह से केंद्र सरकार पर जो है हमला किया जा सकता है और किस तरह से केंद्र सरकार को बेबस किया जा सकता है ताकि दाम जो है वो कम हो जाए, क्योंकि इस वक्त देश में महंगाई बढ़ रही है। चाहे हम खाद्य पदार्थों की बात करें, पेट्रोल डीजल की बात करें, गैस सिलेंडर की बात करें, सभी के दाम में वृद्धि हो रही है। आम जनता को इससे कई तरह की परेशानी का सामना करना पड़ रहा है और यही वजह है कि एक्शन में आते हुए पप्पू यादव ने ट्वीट किया जिसके बाद वो सुर्खियों में बने हुए हैं। बता दें कि जेल से रिहा होने के बाद पप्पू यादव पूरी तरह से राजनीति में सक्रिय हो गए हैं। खासकर Bihar में उनका एक अलग ही तेवर और अलग ही अंदाज देखने को मिल रहा है। ऐसे में सीधा हमला करते हुए केंद्र सरकार और यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ को उन्होंने इस बार हमला बोला है और बताया है कि किस तरह से देश में महंगाई को कंट्रोल किया जाए और उसको लेकर ट्वीट उनकी तरफ से की गई है, जिसके बाद एक बार फिर से पप्पू यादव सुर्खियों में छा गए हैं। खास बात यह है कि इस बार पप्पू यादव ने अपना जो नाम है वो बिगाड़ा है। उन्होंने कहा कि अगर ऐसा करने से महंगाई कम नहीं हो जाती तो मुझे पप्पू यादव नहीं बल्कि गप्पू यादव कहना। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।